एब बबीता ठीक से लगा जाड़ू अहां भाबी लगा रही हूँ जल्दी कर और सुन इसके बाद पोच्छा भी अच्छे से लगा ना कोने कोने में हाँ जी हाँ जी कर दियूंगी पोच्छा भी चल चल जल्दी कर ये कहानी है बबीता और उसकी जेठानी काजल की बबीता हर्याना की रोह तक की रहने वाली थी जिसे अपने ही कॉलेज में पढ़ने वाले आशीश से प्यार हो गया और फिर दोनों की शादी भी हो गई आशीश की ना तो मा थी और ना ही पिता बस एक बड़ा भाई था और को लगा था कि उसकी जेठानी ही उसे सास का प्यार देगी लेकिन यहां तो कहानी ही उल्टी चल रही थी बबिता अरे कपड़े धूले की नहीं अब तक बस जान लाग रही हो भाबी क्या अभी तक कपड़े धोने शुरू भी नहीं किये तुने कमभखत मारी एक नंबर की काम चोर है माने कुछ ना सिखाया ससुराल भेजने से पहले भाबी मा पड़ना जाओ आपने जै करना है मनने कैदो आहाँ हाहाँ एक तो काम चोरी उपर से सीना चोरी देख तो लो काम वाम करना नहीं है बस जबान चल वालो अब जल्दी जा फिर खाना भी बनाना है फौरन चली जाए यहां से बना तेरा खून पी जाओंगी मैं बबिता को काजल पर गुसा तो बहुत आ रहा था पर वो खून का घूट पी कर वहां से चली गए काजल वाकई बहुत खडूस और आलसी थी बबिता के आने के बाद उसने घर के सारे काम बबिता पर ही डाल द गाने बेटा मुझसे उलजने की कोशिश ना करना मैं जे ठानी हो जे ठानी तो मुझसे ना जबात क्या कर समझी जी भाबी समझगी आज मुझे आप से इस तरह बत्तमेजी से बात नहीं करनी चाहिए थी मैं वो सौरी केंट चारी थी आपसे हाँ हाँ ठीके ठीके पर आग पूर्णी गलती ना होते हुए भी काजल से माफिय मांग लेकिन उससे यही गलती हो गई काजल को लगा कि बबिता उससे दब गई है और अब तो काजल उस पर और जादा दादागिरी दिखाने लगी और बेचारी बबिता सब कुछ सेहन करने लगी फिर एक दिन जब काजल बाजार में चाट खा रही थी तभी वहां से एक ओटो गुजरा जिसमें लगे भोपू से आवाज आई सुनो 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 विधायक जी की तरफ से आपके शहर कुछती का आज तक का सबसे बड़ा कॉम्पेटीशन होने जा रहा है और सबसे खास बात ये कॉम्पेटीशन सिर्फ महिला पहलवानों के लिए है तो बहनो भाबियों हो जाओ तयार जीतने वाली को मिलेंगे पूरे पचीस हजार सुनो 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 ये अलान सुनते ही काजल का मुख खुला का खुला रह गया ओटो में से फेके गए पर्चों में से उसने जट से एक पर्चा उठा लिया फिर सीधा अपने घर आ गए उसने वही पर्चा चार पाई पर रखा और कपड़े बदलने चली गए तभी वहाँ सफाई कर रही बबिता की नजर उस पर्चे पर पड़ गई वो पर्चा पढ़ी रही थी कि तभी उसे काजल के आने की आवाज आई और वो फिर से जाडू लगाने की एक्टिंग करने लगी ये इनाम तो मैं ही जीतूँगी एक बार ये पैसे मुझे मिल जाएं तो मैं चांदी की नई पाईले बनवाओंगी नई नई साडिया खरीदूँगी रोज बैट कर आराम से अंगूर खाऊंगी कसम से जिंदगी में होंगे मज़े ही मज़े इतना कहते ही काजल बरामदे में गई और उठक बैठक करने लगी और इसी तरह पूरा हफ़ता बीद किया और फिर प्रत्योगिता का दिन भी आ गया काजल अपने फाइट से एक घंटा पहले ही प्रत्योगिता वाली जगा पहुँच गई उसने देखा कि वहाँ एक फाइट पहले से चल रही थी एक लड़की दूसरी लड़की को उठा उठा कर पटक रही थी ये मंसर देखकर वहाँ मौझूद हर आदमी का मुख खुला का खुला रह गया और फिर रेफरी ने उसका हाथ उठा कर उसे विजई घोशित किया जब वो लड़की घूमी तो काजल उसका चेहरा देखकर हैरान रह गये वो बबिता थी बबिता की फाइट स्किल देखकर काजल का गला सूप कया और फिर बबिता काजल को देखकर उसके पास आई अरे भापी आप यहाँ हो अच्छा आप न जुरूर मेरा होसला बढ़ाने आये हो देखो भापी मैंने इसका क्या हाल कार दिया पर चिंताओ ना करो बस मेरी आज एक और फाइट है पता नहीं कौन आवेगी खैर जो भी आवेगी मैं उसकी हज्या तोड़कर ही घर जाओंगी और टेम से पहले ही सारे काम भी निप्टा दियोंगी इतना कहकर बबिता रिंग में वापस चली गई और अगली फाइट का इंतिजार करने लगी मगर अगली फाइट होती कैसे उस फाइट में काजल को जो लड़ना था वो भी बबिता के साथ सब काजल को ढून रहे थे लेकिन काजल तो वहाँ से 9-11 हो चुकी थी भाबी ओ बाबी देखो मैं आ गई बबबिता तुम मतलब आप क्या हुआ उस दूसरी फाइट का अरे वो तो आई को नया लगता है उसने मेरी पहली फाइट देख लियोगी हाँ हाँ आप खड़ी क्यों हो बैटो न मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ हाँ हाँ भाबी और सुनो जरा मिठा तेज रखना और बस यहाँ से सब बदल गया काजल की दादागिरी खत्म हुई लेकिन बबिता कभी उस पर हावी नहीं हुई और अब दोनों मिलकर अपना घर अच्छे से संभालने लगी भाबी नाश्ता बन गया क्या मैं लेट हो रहा हूँ हाँ हाँ हो गया लो आलू के पराठे बनाए है आज क्या बात है मज़ाई आ जाएगा फिर तो जी करता है कि सारे काम छोड़ू और आराम से बैठ कर बस यह पराठे ही खाता रहा हूँ तू भी ना चल अब जल्दी कर नहीं सच में भाबी आपना बैस्ट हो हाँ वो तो है लेकिन जब रसिका आएगी ना इस घर में तब देखेंगे कि तुम रसिका के गुण गाते हो या फिर मेरे क्या भाबी फिर वही बात आप जाओ किचन में और मुझे पराठे पर फोकस करने दो हाँ देवर और भाबी का बड़ा ही प्यारा रिष्टा होता है इसमें मान सम्मान भी होता है और हसी मजाग भी सरिता की शादी किशोर से हुई थी और राहुल उसका देवर था किशोर और राहुल की उम्र में दस साल का बड़ा अंतर था जब राहुल छोटा था तभी उसके माता-पिता का देहान थो गया था उनके जाने के बाद पहले किशोर ने और फिर भाबी बनकर आई सरिता ने राहुल को अपने बेटे की तरह पाला था सरिता और किशोर की कोई उलाद नहीं थी इसलिए उन्होंने अपना सारा प्यार राहुल पर ही लुटा दिया था राहुल मजे से पराठे खा रहा था कि तभी किशोर वहां आया हाँ भई क्या बनाया आज हाओ भिया और मिलो वर्ट की सबसे बेस्ट शेफ से आलू पराठा स्पेशलिस्ट दस सरिता भावी से मसका लगाना तो कोई तुझ से सीखे और बता क्या चल रहा है कुछ नहीं बस अगले महिने एक्जैम और फिर नौकरी की तयारी गुड आज अगर मा बाबुजी जिन्दा होते तो कितने खुश होते बस तू जल्दी से अपना काम धंदा शुरू कर फिर हम रसिका को ले आएंगे पूरी धूम धाम से क्या यार भहिया जब देखो वही बात आप पराठे खाओ न और मुझे भी शांती के साथ पराठे खाने दो किशोर के घर में हमेशे ऐसे ही हसी मजाग का माहौल रहता था किशोर एक कंपनी में काम करता था और सरिता घर संभालती थी माबाप के एक साथ चले जाने के बाद रिष्टेदारों ने किशोर की शादी बहुत जल्दी कर दी थी ताकि वो दोनों मिलकर रहुल का खयाल रख सके सरिता भी भाबी नहीं बलकि मा के रूप में रहुल का पूरा खयाल रखती थी ऐसे ही कई दिन गुजर गए रहुल की कॉलिज की पढ़ाई अब खत्म होने वाली थी फिर एक दिन कॉलिज में हाई हाई रसिका कैसी हो मैं ठीक हूँ आप कैसे हो अरे यार ये तो मुझे आप क्यों बोलती हो तो क्या बोलू तुम बोलो ना जैसे मैं तुम्हें बोलता हूँ मैं आपको तुम बोलू फिर वही बात अच्छा खैर छोड़ो अंकल आंठी कैसे हैं वो बढ़िया है, आप बताइए, भाया भाभी कैसे हैं, आँ वो भी मसते हैं, अच्छा रसिका मैं चलता हूँ, मुझे दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है, तो मैं लेट हो रहा हूँ, ठीक है बाद मैं मिलते हैं, ओके, बाई, बाई, रसिका चाहती थी कि राहूल उ रसिका और राहूल की शादी तै कर दी थी, पर शादी से पहले ही राहूल के मातपिता का देहांत हो गया, लेकिन किशोर और सरीता दिल से चाहते थे कि रसिका ही उनके घर की बहू बन कर आए, इसलिए वो रसिका का नाम लेकर राहूल को छेड़ते रहते थे, रसिका भी रहुल को ही अपना पती मान चुकी थी, वो कभी कभार जान बूज कर रहुल से मिलने के लिए सजधच कर तयार होकर कॉले जाती थी, उससे बात करने की कोशुश करती थी, लेकिन रहुल उससे बचता फिरता था, लेकिन अब जब दोनों बड़े हो गए थे, तो शादी की बाद भी चलने लगी आओ आओ किशोर बेटा कैसे हो आप नमस्ते आंटी जी मैं ठीक हूँ नमस्ते आंटी जी आप कैसी हैं मैं भी ठीक हूँ रसिका ओ रसिका जल्दी आओ देखो तुम्हारे जेट जेटानी आए हैं अपनी मा की आवाज सुनकर रसिका फूली नहीं समाई वो जल्दी से सिर पर पल्लू रखकर बाहर आई और आकर उसने किशोर और सरिता के पैर चुए हाला कि उसके नजरे किसी को ढूण रही थी क्या हूँ रसिका? किसे ढूण रही हो? जी, किसी को नहीं, मैं चाय लाती हो रसिका की बाद सुनकर वहाँ सभी लोग मुस्कुरा दिये तभी किशोर ने कहा अंटी, अब वक्त आ गया है हमें जल्दी से अपनी सिम्मेदारियां निभा देनी चाहिए हाँ बेटा, मैं भी यही चाहती हूँ मेरी तब्यद भी ठीक नहीं रहती डॉक्टर भी जवाब दे चुके है जिस शुगर ने रसिका के पापा को निकल लिया वही अब मुझे भी मार रही है अब तो इंसुलिन भी कोई काम नहीं करता है हिम्मत रखी आंटी जी सब ठीक हो जाएगा हाँ बेटी बस रसिका तुम्हारे घर चली जाए उसके बाद तो भगवान मुझे कभी भी उठा ले कोई दुख नहीं उसे दिन पंडित जी से बात कर शादी की तारीक तै कर दी गए ये देखकर रसिका की खुशी का ठिकाना नहीं था लेकिन घर आकर जैसे ये बात किशोर ने राहुल को बताई तो वो बहुत नाराज हो किया और गुस्से से बोला भीया भावी मुझे रसिका से शादी नहीं करनी है ये क्या बूल रा राहुल पर मा बाबुजी की यही चाब और मेरी इच्छा का क्या मुझे रसिका पसंद नहीं है साफ बात ये है क्या बुराई है उसमें सुन्दर है संसकारी है और अब समझ नहीं रही हो भावी वो सीधी साधी बहेंजी टाइप लड़की है हमारी नहीं जमेगी देख रहुल तेरी शाधी तो रसिका से ही होगी परना याद रखना वो वसीयत वाली बात वसीयत का नाम सुनते ही रहुल चुप हो गया उसे जुकना पड़ा और कुछत मात राहुल और रसिका की शंबरभा रसिका बहुत खुश थी फुगहर के कामों में सरिता का पूरा हाथ बटा थी और किशोर की भी बहुत इज़त करती थी लेकिन दूसरी तरफ राहूल अब बहुत चुपचाप रहने लगा था साफ पता चल रहा था कि वो इस शादी से खुश नहीं है फिर एक दिन डाइनिंग टेबल पर रहूल वो वकिल साब आएंगे शाम को तुम्हारे साइन चाहिए उन्हें तीन चार कागजों पर अब ठीक है भीया मैं कर दूँगा अभी आफिस या रहा हूँ दरसल किशोर और रहूल के पिता शंभुनाथ एक वसीयत छोड़ गये थे उसके मताबिक रहूल को उनके जैदाद का आधा हिस्सा उसे दिन मिलेगा जब वो रसिका से शादी करेगा रसिका से शादी के बाद किशोर ने उसी दस्तावेस के बारे में रहूल से बात की थी शाम को वकील आया और उसने राहुल से पेपर्स पर साइन भी करवा लिये अब शम्भुनात की आधी जायदाद का मालिक राहुल बन चुका था कुछ दिन बाद एक सुबह जब सब लोग उठे तो रसिका के तेज तेज रोने की आवाज सुनाई थी उसके हाथ में एक चिट्थी थी जो राहुल उसके लिए छोड़ कर कहीं चला गया था उस चिट्थी में राहुल ने लिखा था कि वो रसिका से शादी करने से पहले एक दूसरी लड़की से शादी कर चुका था जो पहले से ही उसकी गर्फरेंट थी और उसने सिर्फ अपने पिता के जैदाद पाने के रिए रसिका से शादी की थी और अब वो अपना सारा हिस्सा लेकर अपने पहली पत्नी को साथ लेकर विदेश जा रहा था किशोर ने फॉरन राहुल को फोन किया मगर राहुल ने उसका फोन ने उठाया उल्टा ये मेसेज कर दिया कि अब से उसका ना तो रसिका से कोई रिष्टा है और ना ही किशोर और सरिता से ये क्या किया राहुल? ऐसा कैसे कर दिया तुने? जरूर हमारी ही परवरिश में कोई कमी रह गई होगी पर न वो कभी ऐसा नहीं करता नहीं बाबी आप अपने आपको मत कोसो मेरी किसमत खराब है जो मेरे आते ही ये घर तूट गया रोती बिलगती रसिका को किशोर और सरिता ने सहरा दिया राहुल के धोके की बात रसिका की मा बरदाश नहीं कर पाई और वो भी चल बसी इस बात को कही महीं ने गुजर गए अब तो राहुल ने विदेश में जाकर अपना नमबर में बदर लिया इधर रसिका ने भी एक आफिस में नौकरी शुरू कर दी धीरे धीरे पूरा साल गुजर गया लेकिन राहुल लोट कर नहीं आया किशोर और सरिता समझ गए थे कि अब राहुल कभी नहीं लोटेगा फिर एक शाम जब रसिका अपने ओफिस से लोटी तो वो हैरान रह गई किशोर और सरिता उसके कलीग हरीश के साथ बैठे थे हरीश या हां रसिका, हरीश को हमने ही बुलाया है रसिका, हरीश से हमारी फोन पर बात हुई थी ये तुम्हें पसंद करते हैं और तुमसे शादी करना चाते हैं पर भाबी, ये ये नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता जब राहूल अपनी जंदगी में आगे बढ़ गया तो तुम कब तक उसके इंतजार में बैठी रहोगी मैं सिर्फ भाबी नहीं हूँ तुम्हारी आंटी के जाने के बाद अब मैं तुम्हारी मा भी हूँ और मुझे हक है तुम्हारा अच्छा बुरा सोचने का तुम बस इतना बताओ कि हरीश तुम्हें पसंद है या नहीं भाबी रसिका कोई जवाब तो नहीं दे सकी लेकिन उसके आंसू उसके दिल का हाल बया कर रहे थे उसकी भाबनाओं को सरीता ने समझ लियो और फिर रसिका भले इस घर में तुम मेरी देवरानी बन कर आई थी लेकिन अब तुम मेरी बेटी हो राहुल के किये की सजा में तुम्हें नहीं भुगतने दूगी तुम्हारी शादी हरीश से होगी मैं और तुम्हारी भाईया इस बार तुम्हारा करन्यादान करेंगे और हाँ हमेशा एक बात याद रखना तुम्हारा इस घर के साथ नाता कभी नहीं तूटेगा ये घर हमेशा तुम्हारा माई का रहेगा इतना कहकर सरीता ने रसिका को गले से लगा लिया रसिका रोय जा रहे थी लेकिन उसे ये विश्वास भी हो गया था कि अब इसके बाद उसे रोना नहीं पड़ेगा क्योंकि ना तो वो अनात थी